दोस्त, आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ किस तरह से टॉय drone में वन की रिटर्न बटन काम करता है और किस तरह से दोस्तों आप इसका यूज़ कर सकते हो। दोस्तों, जो प्रोफेशनल drone है और जो टॉय drone है, इनके अंदर जो वन की रिटर्न का मैकेनिज्म है वो बिल्कुल अलग है। जो प्रोफेशनल drone है उनके अंदर दोस्तों drone जहाँ भी फ्लाई करता रहा होगा तो उधर से दोस्तों जीपीएस की मदद से दोस्तों रिमोट के पास drone आकर लैंड हो जाता है। लेकिन गाइस Toy Drone में कोई भी जीपीएस नहीं होता, तो इसीलिए टॉय drone में जैसे ही हम वन की रिटर्न बटन प्रेस करते हैं drone बैकवर्ड मूव करने लगता है, वो रिमोट के अकॉर्डिंग नहीं आता है। इसीलिए दोस्तों drone अगर विजिबल साइड में उड़ा होगा और रिमोट के अक्रॉस अगर drone का टेल रहता है तो ही दोस्तों drone वापस आ सकता है। लेकिन गाइस drone अगर दूर में फ्लाई कर रहा होगा और आप उसका टेल पोजीशन पता नहीं लगा सकते हो, फिर दोस्तों आप एक काम कर सकते हो, आप drone का हेडलेस मोड को ऑन करके फिर दोस्तों वन की रिटर्न बटन को प्रेस कर सकते हो। इससे दोस्तों drone अगर रिमोट के अक्रॉस होगा फिर नो मैटर्स की drone का टेल है, फ्रंट है, लेफ्ट है, राइट है, आपके पास drone आ जाएगा। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट, Toy Drone में कभी भी ऑटोमेटिक वन की रिटर्न एग्जिट नहीं होता है, आपको मैनुअली उसको एग्जिट करना पड़ता है।